लंबा लंबा जाम हर जगह, आप बात करने को तैयार नहीं है। सरकार के हर जो जितने भी वो प्रस्ताव दे रहे हैं आप उन्हें मानने के लिए तैयार नहीं है। क्या करेंगे सर अब आगे क्या?
अच्छा, ये किसने बताया कि हम बात करने को तैयार नहीं?
हम्म
चैनल वालों पर खबर पहला आ जा, हमें खबर लेट मिले।
हम्म
हम तो बात करने के लिए पिछले दस महीने से यहीं पर थे।
नहीं, आप तो जिद पर अड़े हुए हैं ना राकेश टिकैत जी, आप जिद पर अड़े हुए हैं कि कानून वापस लो, हम तभी बात करेंगे।
किससे बात करें, कहाँ पे बात करें और किस टाइम बात? अच्छा, अपनी फसलों को आधे आधे रेट
हम्म
नहीं नहीं, ये नहीं कहा हमने। हमने कहा कि बातचीत करो। सरकार कह रही कि हम कानून वापसी नहीं लेंगे और बातचीत कर लो।
हम्म
हमने कहा कि बातचीत शुरू करो, जो आपको बात बतानी मकान के अंदर बताओ।
हम्म लगभग 10 से 12 बार आपके साथ सरकार ने बातचीत की है। अब क्या हल राकेश टिकैत बता रहे हैं? आपको ये अंदाजा है राकेश टिकैत साहब कि आपकी वजह से आज लाखों लोग सड़कों पर फंसे हैं, अपने दफ्तर देर से पहुंचे हैं, उनकी तनख्वाहें कटेंगी आधे आधे दिन की, इस बात का एहसास है आपको?
ये गिनती क्या लॉकडाउन में हमारी तनख्वाह कट रही, हमारी फसलों के रेट सारे आधे रेट में बिक रहे, और जो यहाँ पे फसलें महंगे रेट पे जानी चाहिए थी वो आधे रेट में बिक रही। ये तो आम जनता की तो लड़ाई है, ये महंगाई के खिलाफ तो आंदोलन है।
हम्म अरे वो तो महामारी थी ना राकेश टिकैत जी, उस पर किसी का जोर नहीं है।
ये जो लोग आते हैं, जो हमारे गांव, अच्छा
राकेश टिकैत साहब, उस पर किसी का जोर नहीं है, वो महामारी है, कोरोना है।
अच्छा, जो अभी अभी फसलें अभी अभी फसलें आधे रेट में बेच रहे हैं, अभी तो महामारी नहीं है। आप जाओ एक बार शाहजहांपुर, पलियार, इन जगह क्षेत्रों में आप जाओ, हरियाणा के अंदर अभी कटाई हो जाएगी शुरू, पहली तारीख से खरीद होगी।
हम्म राके
अभी भी खरीद हो रही है, ग्यारह सौ से बारह सौ रुपये धान की खरीद हो रही है। अभी जाओ, जिन गन्ना किसानों ने एक साल पहले गन्ना डाला, अट्ठारह हजार करोड़ रुपया बकाया है। आप जाओ एक बार गांव में बिजली का रेट क्या रेट है, जाओ एजुकेशन उसका क्या हाल है, जाओ एक बार।
टिकैत साहब, इस समस्या का क्या हल है आप ये बताइए। ऐसे ही ऐसे, आप ऐसे ही भारत बंद बुलाते रहेंगे, आंदोलन खड़े करते रहेंगे, जो हाईवेज हैं उनको जाम करते रहेंगे और आम आदमी परेशान होता रहेगा?
इस समस्या का, इस समस्या का, ये आम आदमी की लड़ाई है, उसी की लड़ाई लड़ रहे हैं। अनाज पे कंपनियों का कब्जा ना हो, रोटी बाजार की वस्तु ना बने, ये आंदोलन उसका है।
हम्म हम्म
सरकार इसका समाधान सरकार निकाल लेगी, हमारे पास समाधान नहीं है, आपके पास समाधान नहीं है, सरकार इसका समाधान निकाल लेगी।
हम्म हम्म हम्म
सरकार के पास इसका समाधान है। तीन काले कानून वापसी ले ले, एमएसपी पे गारंटी कानून बना दे,
हम्म हम्म
वो बनाए तो जब इसका समाधान निकलेगा।
अरे अब तो सरकार तो कह रही है ना, कृषि मंत्री कह रहे हैं आप टेबल पे बैठिए, लेकिन आप तो जिद पर अड़े हुए हैं ना कि कानून वापस लो। चलिए मैं इससे आगे बढ़ूंगी और आगे मैं ये बढ़ना चाहती हूँ कि आप कह रहे हैं कि
आप आप सुनते हो नहीं, आप सुनते नहीं हो, आप सुनते हो नहीं, क्या कह रहे कृषि मंत्री?
चलिए सुन रही हूँ, आप बोलिए ना।
टेबल पे किस, किसके टेबल पे बैठे जाके, कहां पे बैठे, कहां है वो टेबल दिल्ली में?
हम्म
जगह बता दो, आप बता दो हमें जगह और टाइम और दिन आप बता दो, हम चले जाते हैं।
हम्म आप जिद छोड़ दीजिए, आप जिद छोड़ दीजिए कि कानून वापस लो।
वे
आप बोलिए कानून पे हम चर्चा कर लेते हैं, जो हम चाहते हैं उसको आप उन पॉइंट्स को सरकार को कंसीडर करवाइए।
क्या कानून पर कोई चर्चा नहीं होगी?
आप तो जिद पर अड़े हुए हैं ना राकेश टिकैत साहब।
आप भी सुन लो, आप भी सुन लो। क्यों? सरकार जिद पे है, सरकार जिद पे है, ना हम जिद छोड़ देंगे और कानून के वापसी के बगैर हम बातचीत करना चाहते हैं उनसे।
हम्म
करो आप बातचीत। वे कहते हैं कि कानून वापसी नहीं होंगे, बात कर लो।
हम्म
जिद तो वे कर रहे हैं ना, आप हमको कह रहे हैं कि जिद छोड़ रहे, आधे रेट में फसल हमारी बिक गई, हम ही जिद छोड़ दें।
अरे आप हम्म
कानून किसने बनाए?
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है।
हमसे पूछ के बनाए क्या कानून?
तो मतलब ये गतिरोध अभी हम ये मान के चलें कि अभी ये लंबा चलेगा। मेरा सवाल आपसे ये है, राकेश टिकैत कहते हैं कि इस देश का विपक्ष बेहद कमजोर है।
ठीक है, लंबा चलेगा, लंबा चलेगा।
जब बीजेपी सत्ता, बीजेपी विपक्ष में था थी तो वो मजबूत विपक्ष थी। कांग्रेस राकेश टिकैत को क्यों नहीं मजबूत विपक्ष नजर आ रही है, या और समाजवादी पार्टी या इतनी पार्टीज हैं वो क्यों नहीं आपको मजबूत विपक्ष नजर आ रहा है?
हाँ
क्या कमी देख रहे हैं राकेश टिकैत?
हाँ हाँ हाँ, नहीं है, मजबूत नहीं है, वे लड़ाई कम करें।
क्यों? राहुल गांधी तो ट्रैक्टर से संसद पहुंचे, एक संदेश देने की कोशिश पूरे देश को कि हम किसानों के साथ खड़े हुए हैं।
मजबूत विपक्ष भी मजबूत रहना चाहिए देश में।
जगह जगह आप भी खुद कहते हैं कि आप अपने मंच का इस्तेमाल किसी राजनीतिक दल को नहीं करने देंगे।
हाँ हाँ, नहीं ठीक है। पार्लियामेंट में क्या हमारा मंच लग रहा था,
हम्म
ये तो मंच पाते भी थे जब ये विपक्ष में थे, अब के बड़ा तो नहीं कोई मंच पाता।
हम्म आप आने नहीं देते, आप कहते हैं हम अपने मंच पे सियासत नहीं होने देंगे,
हाँ नहीं, अपने मंच पे क्यों सियासत होने दे हम?
तो फिर विपक्ष कमजोर क्यों? मैं यही तो पूछ रही हूं आपसे, आपको ऐसा क्यों लग रहा है?
इनको बात करनी है तो बगल बात करो।
आपको ऐसा क्यों लग रहा है? क्या आपको, क्या राकेश टिकैत का आंदोलन कमजोर पड़ रहा है इसलिए राकेश टिकैत को विपक्ष की जरूरत है, राकेश टिकैत को कांग्रेस की जरूरत पड़ने लगी है अब?
तो वो तो मैं कह रहे कि आवाज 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 कम उठा रहे। हमारा हमारा ना आंदोलन कमजोर था, ना आंदोलन कमजोर है, ना आंदोलन कमजोर रहेगा।
हम्म हम्म
विपक्ष की जो भूमिका है उसको निभाना चाहिए अपनी भूमिका।
क्या है विपक्ष की भूमिका, यही तो मैं जानना चाहती हूं। राकेश टिकैत को ऐसी क्या भूमिका की जरूरत विपक्ष की इस समय महसूस हो रही है कि इतना बड़ा बयान राकेश टिकैत एक विपक्षी दल को देकर कह रहे हैं कि जब बीजेपी विपक्ष में थी तो वो मजबूत थी, कांग्रेस उतनी मजबूत नहीं है।
विपक्ष वो आंदोलन मजबूत करती थी, रास्ते जाम बहुत करती थी वो, ये कम करते हैं।
हम्म
जब वे विपक्ष में थे भारत बंद बहुत करते थे, ये कम करते हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसा ही लग रहा हमें, ये आंदोलन कम करते थे और बीजेपी वाले आंदोलन ज्यादा करते थे। अब आंदोलन की परिभाषा बदल गई क्या?
हाँ।
जब बीजेपी विपक्ष में रहती है तो आंदोलन ठीक है, जब गन्ने का रेट भी ज्यादा चाहिए, जब महंगाई पे भी बोलते हैं, जब ये कानून खराब थे, जब जो आड़ती है वो जब ठीक था, जब ये विपक्ष में थे, सुषमा स्वराज ने कहा कि आड़ती तो किसान का एटीएम होता है, लेकिन जैसे इनकी सरकार आई सब वही चीज ठीक होगी, इन्होंने उसको लागू कर दिया।
हाँ। हम्म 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 हम्म
जब प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री थे गुजरात के, वो एक फाइनेंशियल कमेटी के अध्यक्ष थे, चेयरमैन थे, उन्हें एक अपनी रिपोर्ट दी थी कि एमएसपी पे कानूनी जामा पहना जाना चाहिए, एमएसपी पे गारंटी कानून बने।
हम्म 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 हम्म
आज प्रधानमंत्री बन गए तो आज सारी चीज में खराब होगी क्या?
ठीक है, मतलब जब तक बीजेपी विपक्ष में थी, हम्म हाँ, मतलब जब तक विपक्ष में थे तब तक अच्छे थे और सत्ता में बैठ के खराब हो गए।
तो इसका मतलब विपक्ष में रहते हुए आदमी जो चीज तो ये सारी चीजें गलत थी।
आप आप एक चीज और बताइए राकेश टिकैत साहब।
जब तक ये सारी चीजें खराब थी, दो बुझो दो, दो बुझो एक नहीं, एक में तो खाम खा रोला हो जा, दो बुझो।
हाँ राकेश टिकैत साहब, आप गन्ने के समर्थन मूल्य की बात कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश में तो आपका आपको अच्छी पटकनी दे दी है योगी आदित्यनाथ ने, गन्ने का समर्थन मूल्य पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल बढ़ा दिया है। तो राकेश टिकैत जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश के किसानों को ये कह रहे थे कि किस, गन्ना मूल्य सही नहीं मिलेगा, वो तो लग रहा है कि उत्तर प्रदेश की सरकार ने उस पर तो राकेश टिकैत को पछाड़ दिया है।
वो, वो
अब आपके उस दावे का क्या होगा? आप तो इसको बड़े चुनावी मुद्दा बना रहे थे।
ये पश्चिम उत्तर प्रदेश का ही रेट बढ़ा क्या? मैं कह रहा कि जो, अरे सुन तो ले, ये मैं कह रहा कि पश्चिम उत्तर प्रदेश का ही बढ़ा या गोरखपुर का भी रेट बढ़ा?
हम्म
ये
पूरे उत्तर प्रदेश का बढ़ा है, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश का नहीं बढ़ा है,
जो गन्ना किसान का रेट, तो आप फिर पश्चिम का, तो पश्चिम का क्यों नाम ले रहे हैं आप?
क्योंकि आप पश्चिम क्योंकि आप पश्चिम उत्तर प्रदेश में गन्ना सबसे ज्यादा बड़ी फसल है।
सारे चैनल वाले इसे आंदोलन को पश्चिम नहीं, हम नहीं पश्चिम के, सुन लो,
जी
नहीं नहीं, आप जानकारी कर लो।
हम्म
एक टाइम पे आज भी गोरखपुर और जितनी भी बेल्ट, जितनी, हाँ कौन सी, हाँ तो अच्छा सुन, अरे सुन तो ले,
मैं किसान की बेटी हूं टिकैत साहब, टिकैत साहब किसान की बेटी हूं, इसीलिए बता रही हूं कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गन्ना सबसे मुख्य फसल है, पूर्वी उत्तर प्रदेश में उतना गन्ना नहीं उगता है।
तराई में होता है सबसे ज्यादा, देवरिया में होता है सबसे ज्यादा, वहां पे चौदह शुगर फैक्ट्री होती थी एक टाइम पे, पूरे देश की सबसे ज्यादा फैक्ट्री आकल।
हम्म आप मुझे आप अब तो योगी आदित्यनाथ ने गन्ने का समर्थन मूल्य बढ़ा दिया ना टिकैत साहब, अब क्या करेंगे आप, अब क्या कहेंगे किसानों से?
अरे सुन तो लो, अब क्या करेंगे?
हम्म
जो इन्होंने घोषणा पत्र में कहा था इन्होंने कहा था कि हमारी सरकार आएगी तो हम तीन सौ पिछहत्तर रुपये देंगे।
हम्म।
जब ये स्टेज पर बोलते थे तो साढ़े चार सौ रुपये कहते थे।
हम्म।
इनकी सरकार आ गई, तीन सौ पिछहत्तर रुपये के हिसाब से पहले साल से बढ़ाना शुरू करे, पचास रुपये का डिफरेंस है।
हम्म। हम्म।
आज वो बढ़ना चाहिए था कि करीब साढ़े चार सौ रुपये होना चाहिए था, वो आज तक का हमारा डिफरेंस दे दे,
हम्म। हम्म। हरियाणा, टिकैत साहब, आप हरियाणा के मंच पर कहते हैं कि कम से कम, एक मिनट, टिकैत साहब, आप हरियाणा के मंच पर खड़े होकर ये कहते हैं कि कम से कम गन्ना मूल्य हरियाणा के बराबर तो कर दो, तीन सौ बासठ रुपए प्रति क्विंटल है वहां पर, यहां पर सरकार ने साढ़े तीन सौ रुपए कर दिया है, अब आप साढ़े चार सौ और तीन सौ पचहत्तर की कह रहे हैं।
दे दो ना वो डिफरेंस। हाँ। ये नहीं कहा, ये नहीं कहा, नहीं कहा, नहीं कहा, ये नहीं कहा कि हरियाणा के बराबर कर दो।
हम्म हम्म
हमें ये था कि हरियाणा से ज्यादा करेंगे।
हम्म
इन्होंने जो घोषणा करी उस पर कर देते, तीन सौ पिछहत्तर रुपये पहले साल करते, अब तक का पचास रुपये का डिफरेंस किसान के उसमें और आज महंगाई के हिसाब से आज फिर रेट बढ़ाते।
हम्म हम्म। टिकैत साहब एक बात बताइएगा, जवाब दीजिएगा मुझे, छोटा सा जवाब।
इनका घोषणा पत्र पढ़ लो पहले।
टिकैत साहब, आपकी जेब में जितना पैसा होता है उसी के हिसाब से आप बजट बनाते होंगे।
और हाँ बताओ। हम्म
आपकी जेब में जितना पैसा होता होगा आप उसी हिसाब से फसल, उसी हिसाब से बीज, उसी हिसाब से पानी का खर्चा, फसल को आ, फैक्ट्री तक पहुंचाने, गन्ने को फैक्ट्री तक, आप उसी हिसाब से बजट बनाते होंगे ना।
हाँ हाँ
सरकार का भी एक बजट होता है, ये आप मानते हैं कि नहीं? सरकार ने पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल बढ़ाया है, इसको आप कम मानते हैं?
ये पैसा सरकार को देना है क्या? ये सरकार को देना है क्या पैसे? मैं कह रहा कि सरकार को देना है क्या ये पैसा? ये पैसा शुगर मिल को देना है,
हम्म।
सरकार को नहीं देना।
शुगर मिल को सब्सिडी दी जाती है सरकारों के द्वारा।
शुगर मिल को देना, सरकार एक कंट्रोलिंग बॉडी है।
सरकारों के द्वारा जब वो भुगतान नहीं कर पा रहे हैं, आप भी जानते हैं कि किसान जो शुगर मिल वाले हैं वो भुगतान नहीं कर पा रहे हैं, ऐसी स्थिति में सरकार को उनकी मदद करनी पड़ रही है। वो कहते हैं हमारी कीमत भी, हमें जितनी हम चीनी के बेच पा बेचते हैं उससे ज्यादा का हमारा हमें गन्ना खरीद पड़ जाती है।
अच्छा, कह रहा कि सरकार की तो जिम्मेदारी है फिर ये ये किसान नुकसान में जाए वो आपको ठीक लगता है, किसान अपना पैसा मांगे वो आपको ठीक नहीं लगता।
हम्म।
चौदह पंद्रह हजार करोड़ और अठारह हजार करोड़ हमारा बकाया है, वो हम मांग लेंगे,
अरे टिकैत साहब, हमें सिर्फ, टिकैत साहब, आम आदमी सिर्फ इतना चाहता है, टिकैत साहब, हम हमारे जैसे जो आम आदमी है ना, जो सुबह उठते हैं और दफ्तर के लिए निकलते हैं, हम बस ये चाहते हैं कि हम दफ्तर शांति से अपने समय पर पहुंचे, ना हमारा पेट्रोल सड़कों पर वेस्ट हो, ना हमारा समय खराब हो।
वो आपको ठीक नहीं लगता कि हम गन्ने का भुगतान मांगे हमारा। हम्म क्या चाहता है बताओ।
आगे बढ़ना चाहूंगी और स, मेरा सवाल आपसे यह है कि जो बीजेपी है, बीजेपी के लगातार ये आरोप आपके ऊपर लग रहे हैं कि अब चुनाव क्योंकि नजदीक है उत्तर प्रदेश में और पंजाब में, इसलिए इस आंदोलन में अचानक आक्रामकता देखने को मिल रही है।
हाँ हाँ,
क्या राकेश टिकैत बीजेपी को हराने के लिए अचानक आक्रामकता दिखा रहे हैं अपनी?
ये ये एक साल से ये दस महीने से एक साल से आंदोलन क्यों चल रहा है?
हम्म हम्म
जब नहीं बीजेपी को दिख रही है, और आज भी ये आगे छह महीने आंदोलन क्यों चलेगा?
हम्म हम्म
अगर ज़्यादा वो बीजेपी को अपना वो लगता है तो इस आंदोलन से बातचीत कर ले।
हम्म हम्म
हम तो पूरे देश में जा रहे हैं, अब हम छत्तीसगढ़ में जाएँगे कल, वहाँ तो चुनाव है नहीं।
हाँ।
महाराष्ट्र में जाएँगे, वहाँ पे भी शायद चुनाव नहीं है, कर्नाटक में भी चुनाव नहीं है, तो हम तो पूरे देश भर में जाएँगे।
हम्म
जो आज हालात इन सरकारों ने कर दिया, वो ज़्यादा खतरनाक स्थिति है।
हम्म
पूरे देश को बेच दिया है, एमएसपी पे खरीद नहीं होती।
हम्म हम्म
आप भी कहोगे हम भी किसान के परिवार से आओ, बारह सौ रुपये पे धान की खरीद हो रही है।
हम्म हम्म
हमने कहा कि एमएसपी पे गारंटी आप दे दो, सरकार को जितना खरीदना है वो खरीद ले, लेकिन बाजार उसके नीचे पे खरीद ना करे, ये गारंटी दे दो हमको।
हम्म हम्म ठीक है। तो टिकैत साहब बैठिए ना सरकार के साथ, अभी कहिए ना एबीपी न्यूज पर, अभी कहिए ना इसी मंच पर बैठकर कि मैं तैयार हूं।
एमएसपी पे आधे रेट में एमएसपी पे खरीद होती है। बठाओ ने, बठाओ ने, बठाओ ने, बठाओ ने,
आप किसान बिल, तीनों बिल वापस लेने की जिद छोड़कर उसमें संशोधन के लिए तैयार हो जाएंगे। सरकार संशोधन के लिए तैयार है टिकैत साहब।
संशोधन नहीं, आप कोई, अरे सुनो, आप कोई उसकी वकील नहीं हो बीजेपी की, या आप हाई कोर्ट की वकील हो और आपको चैनल पर बैठा दिया, आप बीजेपी की प्रवक्ता बन के काम कर रहे हो, आप वकील नहीं हो उसकी,
हम्म मुझे कोई शौक भी नहीं है, मुझे कोई शौक नहीं है बीजेपी का या कांग्रेस के वकील बनने का। मैं पत्रकार हूं, सवाल पूछ रही हूं क्योंकि आज आम आदमी राकेश टिकैत की वजह से परेशान हुआ है।
क्यों नहीं है? आप आप कर रहे हो वकालत तो कि संशोधन कर ले।
राकेश टिकैत, आज आम आदमी आपकी वजह से परेशान हुआ है, हमारा घंटों समय बर्बाद हुआ है, हमारी आधे दिन की तनख्वाह कटी है।
दे रहे तो परेशान होने की बात आप अलग करो ना, आप संशोधन की बात क्यों करते हो? आप संशोधन की बात करते हो, संशोधन की बात करते हो, आप वकील बन गए सारे सारे चैनल के चैनल कह लीजिए पश्चिम उत्तर प्रदेश, पश्चिम उत्तर प्रदेश, एक ही भाषा बोलते हैं सारे चैनल।
हम्म राकेश टिकैत साहब, आपके खुद के आपके
जो चैनल पश्चिम, सुन लो मेरी बात कान खोल के, जो चैनल पश्चिम उत्तर प्रदेश की बात करेगा वो चैनल को सीधी सुननी पड़ेगी।
हम्म हम्म
ये आंदोलन पूरे देश का है, पश्चिम उत्तर प्रदेश का चैनल वाले इस आंदोलन को पश्चिम उत्तर प्रदेश का ना बनाओ।
क्यों? क्योंकि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में आप अपनी सियासत चमका रहे हैं। पश्चिमी उत्तर प्रदेश से राकेश टिकैत को इतना ऐतराज क्यों?
क्यों चमका रहे हम सियासत? पूरे देश का आंदोलन है ये
क्योंकि वहां के किसान आंदोलन में आपने गन्ना मूल्य का मुद्दा उठाया और सरकार ने पच्चीस रुपए प्रति क्विंटल बढ़ा दिए।
सब चैनल जो, अरे आप, आप वो बात बोलते हो जो आपको, जो आपको सरकार कहते हैं, आपकी हिम्मत नहीं है किसी चैनल की उनके सामने बोलने की।
टिकैत साहब, ये गलत आरोप है।
जो आपको सरकार एजेंडा देती है वो पढ़ते हो आप उसको एजेंडे, वो एजेंडा पढ़ते हो आप सब लोग।
टिकैत साहब, ये गलत आरोप है, ये आपके इस आरोप को नहीं लूंगी मैं। अच्छा सुनिए, कोई एजेंडा नहीं पढ़ते, एजेंडा तो आप भी चला रहे हैं।
देने गलत चीज आप लोगों की, हर आदमी क्यों नहीं पढ़ते?
क्या राकेश टिकैत सियासत में आना चाह रहे हैं? क्या राकेश टिकैत चुनाव लड़ेंगे?
आज भाई बातचीत, बात चुनाव नहीं लड़ रहे हम, बता दिया बीस बार, हमें चुनाव नहीं लड़ना, हमें देश के किसानों का चुनाव लड़ना है।
हम्म
देश का किसान जो चाहता है वो लड़ना है हमको।
ठीक है टिकैत साहब, टिकैत साहब, लेकिन आपके खुद के साथी भानु प्रताप सिंह आपके इस बंद को तालिबानी फैसला कह रहे हैं।
चुनाव की बात लग रही करण, हमको तो देश के किसान की बात करनी है।
आपके खुद के किसान साथी, क्यों भानु प्रताप सिंह को क्यों नहीं जानते आप?
कौन है हम नहीं जानते किसी को, आ कहन दो, हमारा कोई साथी नहीं किसान।
क्यों वो किसान नहीं है भानु प्रताप सिंह?
हम सरकार की बात करो, सरकार में शामिल है क्या?
क्योंकि आपकी हाँ में हाँ नहीं मिला रहे इसलिए वो किसान नहीं है।
वो कह रहे हैं कि ये तालिबानी फैसला है, लोगों को इतना परेशान करना।
हम ये कह रहे कि हम किसी मानुष को नहीं जानते। हाँ तो को, कोई कह रहे तो कहने दो। आप अपनी बात करो, सरकार की बात करो। आप ले आते हो किसी का ठाकर नाम ले आते हो, इसके नाम पे भी आपको कुछ ना कुछ हो रहा मामला।
हम्म क्या हो रहा है राकेश टिकैत साहब, आप कैसे कैसे आप मुझसे ऐसे बात कर सकते हैं? क्या हो रहा है?
आप अपनी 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 बात रखो, आप अपनी बात रखो, सरकार की जो बात है वो रखो।
हाँ, मैं अपनी बात ही रख रही हूं, आप मुझ पर ऐसा आरोप नहीं लगा सकते।
सरकार ये सरकार ये कह रही है, सुनो, अरे सुन तो लो, सरकार ये कह रही है कि हम बातचीत करना चाह, कानून वापसी नहीं होंगे।
हम्म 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 हम्म
हमने ये कहा कि सरकार ने अपना एजेंडा फिक्स कर लिया कि आप बात कर लो, लिखत पढ़त उन्होंने पहले कर ली कि आप साइन कर दो, हम कानून नहीं वापसी लेंगे।
हाँ, तो राकेश टिकैत ने भी तो अपना एजेंडा तय कर लिया है, राकेश टिकैत ने भी तो अपना एजेंडा तय कर लिया है कि सरकार से बात नहीं करेंगे, जिद पे अड़े रहेंगे।
हमने कह दिया कि जब तक हमने हमने बाहर नहीं कहा, हमने बाहर नहीं कहा,
हाँ
हमने कहा कि बातचीत जो भी होगी, जो भी किसी को अपनी बात कहनी है वो मकान के अंदर कहे, बाहर ना कहे।
हम्म
बातचीत होगी तो मकान के अंदर होगी ना, किसको बात करनी है वो करे वहां पे बात। अपनी सरकार को प्रॉब्लम कोई बतानी है तो जब बातचीत होगी उसमें रखे वो।
टिकैत साहब, आप बहुत परेशान कर रहे हैं इस देश के आम आदमी को। बात संशोधन के लिए तैयार होइए, टेबल पर बैठिए सरकार के साथ, कुछ हल निकालिए।
हम देश के आम आदमी की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम हम देश के आम लोग की लड़ाई लड़ रहे हैं।
और ये ऐसा नहीं है टिकैत साहब कि हम सिर्फ आपसे कह रहे हैं, कृषि मंत्री बैठेंगे तो हम उनसे भी यही कहेंगे कि आम आदमी अब आजिज आ गया इन जाम में फंस के, अपना पेट्रोल अपना समय बर्बाद करके।
महंगाई जो जो आप उनसे
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद टिकैत साहब।
बिल्कुल आम आदमी को आना चाहिए और हम उनके साथ में उनके साथ में लग के जाम खुलवाएंगे यहाँ का। आप भेजो आम आदमी को।
ठीक है टिकैत साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने एबीपी न्यूज से बात की हमारे लिए।
धन्यवाद।